हे दोस्तो आज चक मैंने इस चनल पर मिट्टी से जितना भी मूर्तिया बनाई है उन मूर्तियों में से आभी मेरे पास जितना मूर्तिया है वो सभी के सभी मूर्ति देखे मैंने यहाँ पर पूरा अगेटना कर लिया है तो आज की इस वीडियो में मैं इन सभी मूर्तियों को एक एक करके आपको दिखाऊंगा ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है तेसलिए इस वीडियो को प्लीज लास तक देखिएगा तो इसलिए मैंने सोचा कि क्यों ना 1 million special एक वीडियो में और इस वीडियो में मैंने अभी तक जितने मूर्तिया सेफ करके रख पया है उन सभी के सभी मूर्तियों को मैं आपको दिखाऊंगा आज कि वीडियो में में मेंम हैmusic of मूर्थिया में आपको लिखाऊंगा कि ऋसभी मूर्तिय में ना इस चैनल पर अभी सारे 3 200-400 मूर्तिय लेकिन अभी में मेले पके सिर्फ सावी मुर्ति हैं बाकी मुर्ति है मैंने या फी तो सहे ने शेल कर दिया आः और लेकिन उस से पहले बीडियो प्ली 08 एक यूरा भू जाएंगे तो इसलिए प्ली वीडियो को एक लाइक कर दिख दिएगा और चलिए मैं आप кो एक कर साँच अब भी मेरे पास है तो जलिय की गड़तों में तर्य ही तो सब से छोटे मूघ्टियों से इसका लखे यह जाल दियाएगा अच्छा यह माता के मूठी यह है यह मैंने बनाइए उसको मोडे coming यह मुर्टी भी मैंने आज से लगबग 3 नाले बनाए थी दिखिए दोसको का एक स्याच्च बनाया था और यह दीद दोस्तों जी आए गैस जी आज से लगबग 3 साल पहले मैंने tahun पर एक बाफेलो का मुर्ति यह पर एक गानेश जी का मुर्ति यह पर एक स्री डाम का मूर्ति फ्रीक अर देली लेकर हाथ में धनुज भी था लेकिन वह थोи पर शोग जेँ और यहां पर देखे National ए्ट पर एक गोपल का मुर्ति और यहां पर शोपी जो आने है का हुआ है उसके बद दोस्तों लेखे है कस रशमती माथा का मोर्टी है और अच्छा एक मोट्य somans रॉणक पेचसांते और विभी को भी यह आप लोग संड़े हूंगे चांते हैं अगर पैसांतें तो तो आप साइध डेफिनिटली पैच रहेंगे कि यह कौन है सो उसके बाद यह देखिए दोस्तों यह है जो एक बाद एक चोटा सा डियर एक तिरन है दोस्तों यह देखिए ना कि जो मुर्ती है मुर्ती के ऊपर ऐसे काला-कला एक रैस्ट बढ गया है तो यह मुर्ती जहां यह पर थी उसका साइड में हमारा कीचें था और कीचें में जो चूला था चूला का जो धुआ है वह यह पर के ऐसा हो गया है उसके पर की बहुते पूरा ना मुर्थी एक टाइगर है जो कि मैंने आधसे लगवक तीन से चार सल पहले बनाया था तो इसलिए यह मूर्ति ऐसा पहले बनाया था और यह देखिए यह एक एंजिल का मूर्ति है इसका भी देखे एक हाथ टूट गया इस साइड का जो हाथ यह भी टूट गया है और पीछे एक लाइन है यह पर तो गनेश जी का मूर्ति जो मैंने इस सल बनाई है यह आपको बाद में दिखाऊंगा अच् है कि एक गल्फेंड बॉइफ्रेंड या फिर कापल देसे मैंने इसको बनाया था ओके तो यहाँ पर देखिए एक छोटू सा बेबी जो की एक किताबे पढ़ रहा है इसका से यहाँ पर देखिए एक मैरमेड है यह देखिए जल पड़ी ठीक है यह दिखिए दोस्तों यह कि एक फीमेल मॉडल ठीक है एक लेडिवीग यहाँ आपका एक भी मेल पर इसको ऐसे कर के नहीं दू सरह नेक है अधूर आशूरं यह कर होग है जो कि ऐस बयठा हुए बैटके शर्मा रहा है थीक है ऐसा कुछ और यह भी है यह एक विलेच का एक वुमेन है यह ऐसे आपने बालों को बांध रहा है इसा कुछ और यह भी मैंने आज से लगबग चार साल पहले बनाया था उसके बाद दोस्तों यह देखे यह भी एक वैसे एक गाउ का एक लर्की है जो कि यहां पर बैठके चार सल पहले बनाया था और यह पर एक छोटु सा डॉल है और यह पर देखिये हमारा एक हमान जी का मूर्थि है यह एक दो मतलब आंग्री मूड में ऐसे खड़े हुए है और अधर इधर भी मैंने एक डॉल बनाया था आज से लगबग एक सल पहले से बनाया था इसे डॉ कि एपिए बुद्धा का यग एक मैं एक बेभी बुढदा यहाँैं का दुनान वरतर कल मैं नहीं की जा कि शमकाइब के बालक बुद्धा है टीक हुंत तो पर देखिए जोकि यहां पर छोको सा एक गणेश जी का मूर्ति एक पिकोफ के साथ हो और यहां पर एक महा पर के साथ है यहां पर क्ली माता कर नहीं को जो नर्माल जहना को मिल दिया उसी गहना से, उसी साड़ी से, उसी हैर से, मैंने इसको बनाई है, और जोस्तो यहाँ पर देख एक बहुत ही बड़ा सा दूर्गा माता का मुर्ती है, इसको मैंने इस साल ही बनाया था, यह बहुत ही बड़ा सा इसका मुर्ती है, इसको मैंने पिछले साल बनाया था, इसको म और दोस्तों उसके बाद यह देखिए यहाँ पर एक मनसा दिवी का मूर्ती है यह भी मैंने इसाली बनाया था इस मूर्ती को और यह देखिए यह गन्यपति पप्पा का एक मूर्ती जो की एक बहुती शांदर सा सिंहासर के ऊपर ऐसे करके बैठा हुआ है ठीक है और देखि दोस्तों यहाँ पर देखिए यह बुद्धा का मूर्ती है यह गाय का मूर्ती जो मैंने इसाली बनाया था और यह शीव और परवत्ती जी का मूर्ती है बीच में छोटा सा गनेश जी भी है बीच में यह भी मैंने बनाया था एक सल पहले और यहाँ पर एक एंजल का एक क्रिश्ञाजी का मूर्ति यहां पर ये श्रतिम्रा कि यूद्ध कर talking कि महिला का मूर्तिय। यहींक इन एक कि सरसोति मात का मूर्ति श्रतिय। यहां पर एक सुजह करें मूर्तिय को श्रतिंग का मूर्ति हे चृप आंपर उन देखें नेपर कि मोहिड़को descriptive भी काफी बड़ा है ठीक है देखिए यह मूर्ती भी बहुत ही बढ़ा है उसके बाद देखे दोस्तों इधर भी एक शिब जी का मूर्ती है जो कि चांद के ओपर बैठा हुआ है उसके बाद यहाँ पर एक और श्युडी का मूर्ती है जो मैंने लगबक तीन से चार सल पहले देख को उसके बाद यहां पर देखे बहुत सरा काली मता कमोनी यह एक गली मता कमोर्ती को यहां पर दिखिए यह एक और है यह एक शिपजी का मूर्थी है जो कि नंदी के बेटा हुआ है और यह जो काली मता का मूर्थी यह तो मैंने रिसेंटली बनाई है एक माईने पहले ही उसके बाद यह एक और काली मता का मूर्थी है यह भी मैंने दो सल पहले बनाई थी यह भ बाद ये देखिए दूस्तो एक बहुती शांदर सा एक दूरगा मत्का मुर्ती छोटा सा नहीं होक्त इसके बाद इस मुर्ति को अब देखिया प्रिक दूस्तों ये क्लेपर्णि मत्रिक फामोर्ती है और ये है एक छोटा सा एंच स्वास्थ हेड़न करको दियर और ये पर सू रहा है और इसके साथ में दिखी एक टाइगर यह मैंने बनाया था आज से लगबग दो धाई साल पहले बनाया था उसके बाद यहाँ पर देखिए यह एक जगन्नात जी का मूर्ती है जो इसी साल जब रत हुआ था रात यत्रा उस्टेंप मैंने इसको बनाया था यह नहीं पर देखिए दोस्तों यह Abbottar की मूर्ती जुआ मैंने दो साल पहले बनाया था यह एक गनेजजजी का मूर्ती है जो मैंने इसी साल बनाया था और यह कार्तिक यह सरस्वति यह दुरुगा माता का मूर्ती यह लक्ष्मी और यह गनेजजी तो यह पुरा इक दूरु मूर्तिया जो मैंने आज तक शेप करके रख पया है कुछ मूर्तिया मैंने सेल कर दिया है और कुछ मूर्तियों को मैंने तोर के दुबड़ा से मूर्ति बनाई है तो बहुत सा लोग पुछते है कि मैं मूर्ति सेल कैसे करता हूं मतला बहुत सा लोग मुझे से मूर्तिया खर नहीं लीए मैं इस अनलान थे लिए गन्र कुलकता सें सब्सक्राइब मेरे आपको गया ओठेना यह को להborकी को सब्सक्राइब क्योंभी. आप बहुत सावरोग बोलते हैं कि भाई आप जीसे मूर्ती बानाते हैं यहाप पर यहाप नहीं मिलता है तो दोस्तों मैंने कभी यह सोचा भी नहीं था कि मैं एक दिन यह गोल्डेन प्लेवटन मुझे मिलेगा तो इसके लिए आप लोग को बहुत बहुत धन्यवाद अगर आगर आज तक मुझे कोई भी गलतिया होगा तो प्लीज आप लोग मुझे बताईएगा मैं मिठी से कर दिजिए और सबस्क्राइबर गलतिया हो जाता है तो चलिए दोस्तों आज के लिए एतना ही वीडियो का अगर अपने अभी तक लाइक कर दिजिए और चैनल को सब्दूर ड्यों सब्सक्राब कर दिजिए आभी तो हमारा ले चैनल वान तक बहुत गया है तो आपस झाल झाल